महांत संगीत कार रविंद्र जैन का गाना रविंद्र जैन सहाब में सजाया कि दिल वाले दुलनियां सब्सक्राइब दुबधी एक जबर्दस्त लेखख भी रहे शास्त्रिय संगीत का विधिवत प्रशिक्षन लेने के बाद मन बनाया कि अब संगीत की यात्रा को आगे बढ़ाया जाए और ये पहुंचे कलकत्ता कलकत्ता शहर में इन्होंने काम तो किया पठान लिया था ये कभी साइन नहीं करूँगा सब इन से पूछते कि क्या बात है रविंज साब आप दस्तखत क्योंने ही करना चाहते और तब ये फर्माते कि साइन करूँगा तो फिल्म ही साइन करूँगा जब तक इन्होंने फिल्म साइन नहीं की ये हमेशा अंगुठा ही लगाया करते थे थाम इंप्रिशन से ही काम चलता था दूसरी शर्थ इन्होंने रखी थी कि कभी किसी के साथ तस्वीर नहीं खिचवाऊंगा जब तक लोग इनके साथ तस्वीर खिचवाने के लिए राजी नहीं होते और ठीक बैसा ही हुआ नाम हुआ और लोगों ने कहा कि आपके साथ तस्वीर खिचवानी है तीसरी शर्थ रविंद्र जैन सहाब ने ये रखी थी कि वो कभी किसी को असिस्ट नहीं करेंगे मतलब बतौर असिस्टन डिरेक्टर इन्होंने कभी काम नहीं किया हाला कि मुंबई से कई बुलावे इन्हें आए पर ये हर बार इंकार कर देते और इस तरह से सीधे बतौर मुजिक डिरेक्टर ही इनकी फिल्मों में इंट्री हुई जहां एक तरव राश्ट्री फिल्म्स के साथ इनका गहरा नाता रहा और उनकी कई फिल्मों में दादू का संगीत रहा सभी इन्हें प्यार से दादू ही पुकारा करते थे किशोर कुमार के साथ भी इनकी ट्यूनिंग खूब जंती थी किशोरदा शुरुआत में एक गाने के लिए राजी नहीं थे पर जब रवेंद्र जैन सहाब ने उस गाने की धुन सुनाई तो किशोरदा से रहा नहीं गया और वह गाना अमर गाना बना रवेंद्र जैन सहाब ने फिल्म सौदागर में संगीत दिया और सौदागर फिल्म जब दिल्ली में रिडीस हुई तो एक फंक्शन हुआ रवेंद्र जैन सहाब भी वहाँ पर मौजूद थे और वहीं पर एक लड़की इनके पास आई और कहने लगी कि मैं शादी करूँगी रवेंद्र जैन जी से ही करूँगी और आठ बरस तक उस लड़की ने इंतजार किया और फिर रवेंद्र जैन सहाब के साथ उस लड़की ने शादी की नाम दिव्या चाहे गीतकारी रही या फिर संगीतकारी रविंद्र जैन सहाब ने हर रंग खूब जमाया और सन 2015 नौ अक्टूबर वो घड़ी लेकर आया जब ये महान कलाकार ये दुनिया छोड़ चला गया रविंद्र जैन सहाब को हमारा सलाम